दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं joint splicing joint splicing दो rope को बगर गांट लगाए बगर नोट लगाए जोड़ना होता है सबसे पहले हम लोग यह 4 stun rope है 3 stun में बहुत इजी होता है 4 stun rope है पहले तो हम लोग हर एक stun पे tape मार लेगे टेप मारने के बाद इस तरह से बराबर लेंध में खूल लिएंगे खूलने के बाद में इनको आपस में इनकी ट्विस्ट देखके इनको जोईन्ट करेंगे तो हम लोग इसको फ़ॉर स्टेंड जो दोनों साइड से इस तरह एसी मिला लेगcık ध्यान रहे कि ये दोनों जो बीच का जो एरिया है ये और ये आपस में इस तरह से मेल खाती हुई दिखें उसके बाद एक साइड से पकड़ के एक साइड से होल्ड कर ले या टेप मार सकते हैं पकड़ने के बाद में जिस तरह से थ्री स्टन रोड पे हम लोग स्प्लाइसिंग करते हैं उसी तरह से वन बाई वन इस पे स्प्लाइसिंग शुरू करें हैं 1st stun inside 2nd stun also inside and this 3rd stun also inside this one is 4 So, all 4 stuns are inside चारो इस टरन हमने अंदर डाल दिये हैं अभी हम एक-एक टरन और लेंगे इस पर क्योंकि निकलने का चांस रहेगा इसके लिए एक-एक टरन और लेंगे तो फिर निकलने का चांस खतम हो जाएगा कि यह एक-एक और वन मोर टाइम पूट इनसाइड नमबर टू नमबर ट्री और यह हो गया नमबर टूर ठीक है नमबर फॉर हो गया एक साइड के लिए हो गया दूसरी साइड में आ जाते हैं दूसरी साइड में भी जैसे वो साइड में डाला था वन बाई वन ओल फॉर इंस्टन्स पर डालते हैं वैसे ही हम लोग वन बाई वन डालते रहेंगे अपोजिट साइड में जैसे इसका ट्विस्ट यह है तो यह जाएगा अंदर से गुशेगा इसमें अगेंस्ट ट्विस्ट और ऐसे करके हम लोग बगर नोट लगाए बगर गांट लगाए रश्ची के उपर बगर किसी नोट के हम लोग आपस में इसको जोड सकते हैं कि सिच्वेशन आई इस तरह का लुक आए तो समझो कि यह ठीक लगा हुआ है कर दो